नमस्कार मैं हूनिशा गई, निमरोलोजिस्ट और पामिस्ट और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि 2019 वर्ष आपके लिए क्या लाया है, खुशियां, उपलब्धियां, निमरोलोजिस्ट अंक शास्त्वाजरा मैं आज आपको बताऊंगी, तो आपकी डेट ऑफ बर्थ कितनी इंपॉर्टन्ट है आपके लिए आज आपको पता चलेगा, 2019 जो है वर्ष जो है जुपिटर का है, अंक उसका आ रहा है तीन, जुपिटर है व्रिधी का प्लानेट, जुपिटर है धन का कारक, जुपिटर है राजनीति का कारक प्लानेट, जुपिटर है विद्या का कारक प्लानेट, तो जितने भी लोग इस शेत्र में कारे करते हैं उनके लिए ये वर्ष अच्छा होने वाला है और ये वर्ष जो है आपको एक चीज़ का ध्यान और रखना पड़ेगा कि पेट की तकलीफे भी शायद आपके इस वर्ष बढ़ सकती हैं लेकिन ये हर मुलांक के लिए अलग-लग भविशिफल लेके आ रहा है तो देखते हैं क्या लाया है मुलांक एक के लिए वर्ष 2019 मुलांक एक वालों के लिए ये सफलता का वर्ष है और सफलता जो है आपको मिलने वाली है अपने कारे में अपने बिजनस में अपने नौकरी में कटनाईया तो आएंगी लेकिन कटनाईयों में कास आप सामना कर पाएंगे नौक का कारे करते हैं और अगर आपकी जनम्तिति में आपकी डेट ऑफ बर्थ में बार बार आ रहा है एक नंबर दो या तीन या नो नंबर उनके लिए उन्नती के नए मार्क खुलने आप प्लीज चेक किजए कि आपकी डेट ऑफ बर्थ में ये नंबर इपीट तो नहीं हो अगर ये नंबर इपीट हो रहे है तो ये आपके लिए उन्नती का वर्ष होने वाला है और अगर किसी का भाग्यांग छे है या भाग्यांग आठ है उन लोगों की अपने बॉस के साथ बहुत ज़्यादा बनने वाली है इस साथ लेकिन खर्चे भी आप बहुत अधिक करेंगे तो अपनी जेप को थोड़ा सा समाल के रखेगा एक सला मैं और देना चाहूंगी भाग्यांग छे वाले लोगों के लिए कि जो भी काग्जात अगर वह दस्तिकत करते हैं प्रॉपर्टी के पेपर्स अगर वह दस्तिकत कर रहे हैं तो उनको ज़रा ध्यान से पढ़ ले हो सकता है कि आपके साथ दोका हो जाए इस वर्ष और जितने भी लोग जैसे कि मैंने का जबरियर का वर्ष है तो शिक्षा के एरिया में काम कर रहे हैं लेखन, व्यापार, नौकरी, कंप्यूटर, संपत्ति आधी के शेत्रों में जो लो कारे करते हैं उनके लिए वर्ष उत्तम होने जा रहा है तो आपका जो लखी नंबर है, वो क्या है? आपका लखी नंबर है वन और लखी कलर जो है आपका वो है औरिज और लखी डे है आपका मंडे अब हम बात करते हैं मुलांक दो वाले जात्कों के लिए मुलांक्ट दो वाले जात्कों की जितनी भी पुरानी समध्याएं जो काफी सालों से उनके लिए चली आ रही है उनका समाधान हो जाएगा इस साथ और आप अपने कंपनी के लिए हो सकता है आपकी पदोनुती हो जाए आपका प्रमोशन हो जाए और कोई ऐसा दोस्त आपको मिल जाए जो एक सहाय कारे करें और आपकी उनती में वो आपका साथ दे लेकिन आपके लिए यात्रा जो है वो थोड़ी सी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि यात्रा में कहीं आपको निराशाग ना मिले या यात्रा अगर आप विदेश चा रहे हैं तो पूरी का सामना यात्रा में ज़्यादा करना पड़ेगा तो पूरी प्लानिंग के साथ चाहिए अपने वीजास को साथ मिलेंगे चाहिए मा के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा मुलांक दो वाले जात्रा को और कोई ऐसा गलत निरने वो ले सकते हैं जिसकी या मित्ता किसी प्रभाफशाली विक्ति से होने वाली है और जो लोग केमिकल के फील्ड में काम करते हैं, सर्जन्स हैं या यात्रा समद्दी, ट्रावल समद्दी व्यवसाय उनके लिए हैं, उनके लिए यह वर्ष जो है यह लापकारी होने वाला है और अब हम देखते हैं क और आपका लकी डे है ट्यूजडे और जो आपके लिए लकी कलर जो रहेगा वो रहेगा सिल्वर अगर आप यह कलर जादा इस्तमाल करेंगे तो हो सकता है कि आपके जिवन में सफलता जादा असानी से आ जाए और मुलांक तीन वालों का तो वर्ष ही है तो आपका में इंट्रेस्ट बढ़ेगा जादा से जादा रिलिजिन पर विश्वास करेंगे धार्मिक यात्राइं भी कर सकते हैं किसी प्रिल्ग्रिमेज की तरफ भी जा सकते हैं और यह वर्ष नेता है लोगों के लिए बहुत अच्छा है जितने भी लोग पॉलिटिक्स में काम कर अच्छा है जो कॉंपिटिटिव एक्जाम में स्टूडंस पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके लिए भी यह वर्ष बहुत अच्छा होने वाला है फिर भी मैं जरूर कौंगे कि क्योंकि जुप्टर जो इसका ग्रह है स्वामी ग्रह अंक तीन का उन लोगों को खाने पीने का बहुत शौक होता है तो पेट संब्धित परिशानिया या यूरिन इंफेक्शन या ब्लड प्रशर संब्धित परिशानिया आपको हो सकती है जितने भी लोग शिक्षा विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष अच्छा है उपलब्धिया लाएगा अगर आप किसी भी प के लिए अगर आप प्रॉपटी में इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाते हैं तो यह आपके लिए अच्छा होने वाला है लकी नंबर है आपका ठ्री और लकी कलर है आपका गोल्डन येलो और लकी डे है आपका संडे अब हम बात करते हैं मूलांग चार वालों की राहु इसका ग्रह है तो हमेशा यह अचानक कुछ ना कुछ दे जाता है रहू हमेशा और अचानक इनकी जिन्दगी में बहुत सारे चीज़ें हो जाती हैं एकसिडेंट्स भी अचानक हो जाते हैं तो यह साल इनके लिए कठनाईयों का से भरा हुआ है लेकिन जिन लोगों का में रिपीटिट सिक्स डेट ऑफ बर्थ में आ रहा है नमबर उनको मैं जरूर सला देना चाहूंगी कि हो सकता है किसी प्रकार का कलंक उन्हें ना लगे तो अपना ध्यान रखे कोई गलत हरकत ऐसी ना करें जिसकी वज़ा से कि आपको परिशानी आए यह भी हो सकता है कि opposition जो करने की सला में आपको नहीं दोगी जितने भी लोग Sona Aha Gold के शेत्र में मीडिया के शेत्र में चान्दी के शेत्र में TV के कारे करते अंँहें कहूंगी कि इस साल वो छरा संभल के रहे संभल के जतना ज्यादा रहेंगे उतना उनके लिए बैटल रहेगा साथ निच्क ये दे मैं बताने जा रही हूं मूलांक पांच वालों के लिए साल कैसे रहने वाला है मूलांक पांच वालों का तो साल ही रोमेंस और से शुरू हो सकता है हो सकता है नए साल में आप पार्टी से ही स्टार्ट करें अपने घर में एक अची सी पार्टी रख लें और जितने भी लोग को शादी करना चाहते हैं लव मैरेज करना चाहते हैं या शादी में इच्छुक लोग हैं उनका इस साल विवा का योग बन रहा है कुछ महत्वपूर्ण कारे में देर हो सकती है हो सकता है कि आपके पेपल या आपका कोई टेंडर जो है वह पास ना हो पाए जिसके लिए अपनी सेहत का ध्यान एक है क्योंकि सेहत आपकी जो है थोड़ी सी नर्वस प्रॉबलम जिसकों कहते हैं नर्वस की प्रॉबलम या स्किन डिजीजिस से आप परिशान हो सकते हैं और बट अगर आप किसी ऐसे फिल्ड में काम करते हैं जहां की लिखना है जहां की प्रॉदियोंने नहीं होने वाली इतना जरूर कोंगे भी द्यार्तियों के कि अपने एक्जाम में चीटिंग मत किजेगा नहीं तो आप पकड़े जाने का आपको पूरा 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 संयोग बन रहा है पार्टर्शिप्स किसी के साथ करने की सलाम है आपको नहीं दोंग है वो तो विलासिता का ग्रह है लग्जुरी का ग्रह है लव और रमैंस के साथ शुरू होगा लॉट्रे निकल सकती है आपकी लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि अप शेर और सट्टे में पैसे लगा दे सोच समझ के इन्वेस्टमेंट कीजिए एफटी पे कर सकते हैं म्यूचुल फंद पे आप उन्वेस्टमेंट कर सकते हैं सोışल मीडिया पैस तो थोड़ा ध्यान से बात करvent करने जिसके वजह से अपको परिशानियों सामना पर करना पड़ कोई भी लग pronoun को लग सकते हैं इसलिक ने आंने दूसरे से प्रेम में उनको एड्मिशन हो जाए प्रेम का नंबर है अच्छे हमेशा रोमेंटिक ही रहते हैं ऐसे लोग लेकिन हो सकता है कि आपका प्रेमी आपको इस वरश दोखा दे तो अगर आपको इन नया गर्रफरंड या बर्फरंड बनाने के मूड में है तो जरा उ इन लोगों के बर्फ डेट में पांच आठ और नौ नंबर बार बार रिपीट हो रहा है उनके लिए हो सकता है कि कोई वो किसी प्रकार की साजिस का शिकार हो जाए साजिस का मतलब मैं यह कहना चाहूंगे कि कॉंस्पिरेसी में ना पढ़ जाए उन पे लांचन भी लग सक थोड़ा से तरक है इसो फिजए हो फिल्मकों कर लिक्ता तो थोड़ा सा तरक रहे सब्सक्रांश धुर्णक करनेर लिए होसकों तूसे शीराकर चाहूंगे तो फिल्मकों काम करते है उनके लिए उनकीन काछ ह्एक वर्ष यह निसकुक्रान में अए उनकिनग पार्धेर स में साथ नंबर टोटल बनता है, साथ जो है केतू का नंबर है, ऐसे लोग थोड़े जिद्धी होते हैं, तो मैं ज़रूर यह कहूंगी कि थोड़ा अपनी जिद्ध को कंट्रोल करेजे, रिजिलूशन बनाइए अगले साल कि आप जिद्ध पर जादा अड़ेंगे नहीं, कि ऐसे के मामले में यह वर्ष थोड़ा सा आपको तंग करेगा हो सकता है, कि आप जादा इन्वेस्टमेंट ना कर पाएं, या खर्चे आपके जादा बढ़ जाएं, अगर आप विपार में हैं, मशीनरी के शेतर में काम करते हैं, चिकित्सा के शेतर में काम करते हैं, डॉक् कर्मेंट सेक्टर से आपको थोड़ी सी परिशानी मिल सकती है, एक सला में और आपको देना चाहूंगी, कि जब आप ओवरीटिंग मत कीजे, ओवरीटिंग करेंगे तो बिमार हो जाएंगे, वेट तो बढ़ेगा ही, लेकिन बिमारी भी साथ मिलने कर आपको आएंगे, स् इसा रहने वाला है, यह साल, बहुत सारे पैसे कमाने वाले हैं आपको लेकिन आपको धैरे की जरूरत है, मेहनत की जरूरत है, जितनी जादा मेहनत करेंगे, जितना जादा धैरे से कारे करेंगे, उतनी जादा सफलता आपको मिलने वाली है, सही दिशा का चुनाव आपको जरूर करना है, हो सकता है कि कुछ आपको या आपका friend आपको ये कहे कि ये कारे करो, ये मत करो लेकिन मैं ये कहूंगी कि use your brain अपने intellectual को use कीजे सही दिशा का चुनाफ कीजे और विश्ची को जो धनू राशी वाले लोग हैं, वो आपको इस साल ज्यादा प्रभाफ करने वाले हैं आपको हो सकता है कि opposition का आपको office में सामना करना पड़ जाए बहुत से आपकी problem हो सकती है subordinates के साथ आपकी problem हो सकती है लेकिन अगर आपकी जनमतिती में आपकी date of birth में 2, 6 और 9 और बार बार आ रहा है ये वर्ष उनके लिए lucky होने वाला है लेकिन आपको office के चकर जैदा लगाने पड़ सकते हैं और hospital के चकर भी शायद आपको लगाने पड़ जाए अचानक कुछ मिलने वाला है और transfer भी हो सकती है तो हो सकता है कि आपकी transfer जो हो किसी ऐसे जगां पे हो जाए बट ये transfer जो है ये लापधायक होने वाली है आपकी और आपको मैं सला दूँगी कि आप invest कीजे property पे आपको returns बहुत अच्छे मिलेंगे बच्चे की तरफ से भी आपको एक अच्छी खुशकबरी मिलने वाली है नया घर आप खरीच सकते हैं नई कार करीच सकते हैं जो लोग बच्चा चाहा रहते हैं अपने जीवन के लिए उनके लिए भी ये खुशकबरी इस साल आ सकती है और पेट की तकलीफ से आपको बचना है प्रोमोशन आपका हो सकता है लखी कलर है आपका ग्रीन लखी नमबर है आपका फोर और लखी डे है आपका टूजडे अब बात करते हैं नो अंक बालों की मुलांक नो बालों को यह आपकी मर्जी है, विदेश से विपार के साथ आपको लाब होने वाला है, तो आप अपना विदेशी कॉंटक्ट को ज़रा टटोली और जानी और एडमिशन स्टूडन्स विदेश में जो लेना चाहरे हैं, उनको अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, इंवेस् पोस्ट मत कीजेगा, संभल के पोस्ट कीजेगा, हमेशा मैं कहती हूँ कि सोशल मीडिया पे समझ के पोस्ट कीजेए आपको, और लेकिन आपके जो कुछ थोड़े से पारिवारिक मतभेद हो सकते हैं, माता-पिता के साथ आपकी हो सकती है, थोड़ी सी कम बने, वे आपके थोड़ से अगेंस्ट रहें, लेकिन जिन लोगों की डेट आफ बर्थ में नाइन आ रहा है, या जिनका लाइफ पात नमबर नाइन है, उन लोगों को बहुत अच्छे अफसर मिलने वाले हैं, नौकरी के, वेपार के, नई जगां से इंटर्व्यू कॉल आ सकता है, आपक को स्पेशल रिकेगनेशन मिल सकता है, आफस में, स्कूल में, कॉलेज में, मैं ये सला दूँगी कि आपकी भूमी के समद्द जितने भी कारे आज चल रहे थे, कोर्ट में केसिस चल रहे थे, वो निप्टारे के कागार पे खड़े हैं, अगर आप एक धंक से अपनी योज बनाएंगे, तो आपके कोर्ट केसिस का जर्निप्टारा हो जाएगा, अगर आप कारे कर रहे हैं, रियल स्टेट में, एजुकेशन में, मशीनरी में, डॉक्टर्स के लिए, उनके लिए ये वर्ष बहुत-बहुत फायदे मन्द होने वाला है, लेकिन एक बार बात जरूर कहूंगी, क्योंकि मंगल इसका ग्रह है, आप बहुत जल्दी क्रोधित हो जाते हैं, गुस्सा आपको बहुत जल्दी आ जाता है, तो क्रिपा करके जरा सोच समझ के बात कीजएगा, कहीं पिल्टा न पड़ जाए, आपके सिर के ओपर कई इर्जाम न लगा दे, इस बात क साल का ब्योरा मैंने आपको दिया है, आशा करती हूं कि आपको जो चेतामनी मैंने दी है, आप उसका ध्यान रखेंगे, आने वाला वर्ष आपके लिए बहुत शुब हो, बहुत मंगल मैं हो, अच्छे रेजिलूशन बनाईए, अच्छी सेहत रहें, इसी के स्वात में आ आपके धन्यवाद देना चाहूंगी, नमस्कार.